भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम English Pedagogy के Tag words को जानने की कोशिश करेंगे, जिनकी सहायता से आप English Pedagogy बिना पढ़े भी English Pedagogy के कुछ क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से और एक्यूरेसी के साथ उनको सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सरकारी अध्यापक चैनल आपके लिए ही बनाया गया है, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। इसके बराबर में जो बेल आइकॉन बन के आता है उसको ऑल पर सेट कर लो, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। इसके अलावा जिस भी स्टूडेंट ने हमारा Telegram ज्वाइन नहीं किया है वो हमारा Telegram ज्वाइन कर लें, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर सरकारी अध्यापक आप सर्च कर सकते हैं। हम वीडियोस के लिंक के अलावा बहुत सारे आपकी एग्जाम से रिलेटेड न्यूज भी उसमें डालते रहते हैं, जैसे जो भी एग्जाम है, आंसर की आई है, कोई भी न्यूज हो, सारी न्यूज हम Telegram चैनल में डाल देते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं English Pedagogy के Tag words की। सबसे पहले हम पॉजिटिव Tag words की, पॉजिटिव Tag words को डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद हम नेगेटिव वर्ड्स को डिस्कस करेंगे। ठीक है, ये हेल्प करती हैं। जैसे मान लीजिए आपका क्वेश्चन है English Pedagogy में, आप थोड़े से उसमें डाउटफुल हैं, आप थोड़े से उसमें फंस गए हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो उन ऑप्शंस की सहायता से इन Tag words को उसमें देखिए और अपना आंसर सही टिक कर दीजिए, है ना। चलिए एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहला जो टैग वर्ड है वो है प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज, यानी कि बच्चे को अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना, क्रिएट अपॉर्चुनिटीज, बच्चे के लिए अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करना। ये दोनों चीजें आपको अलग-अलग देखने को मिलेंगी। आपको या तो प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज मिलेगा या फिर आपको क्रिएट अपॉर्चुनिटीज मिलेगा। अगर प्रश्न में आपका क्वेश्चन में पॉजिटिव पूछा है, नॉट ऑप्शन में नहीं है, समझिएगा, और प्रश्न में आपके क्वेश्चन में आपके अगर नॉट नहीं है तो आप सीधा इसको देखकर टिक करके चलिए ना, हंड्रेड परसेंट आपका आंसर सही होगा। आगे है आपका चाइल्ड सेंटर्ड लर्निंग, तो जिसको आप हिंदी में बाल केंद्रित शिक्षा कहते हो, और आपने बाल विकास से लेकर ईवीएस, Math Pedagogy हर उसमें पढ़ा है, तो इसमें भी आप पढ़ लीजिए चाइल्ड सेंटर्ड लर्निंग। ठीक है, ये अपने आप में बड़ा पॉजिटिव वर्ड है, आपको दिख जाए तो टिक करके चलिए ना, कभी आंसर गलत नहीं होगा। आगे है drill and practice. Drill and practice एक तरह से प्रैक्टिस मेथड होता है आपका, और ड्रिल एंड प्रैक्टिस अपने आप में क्या है, बड़ा पॉजिटिव वर्ड है। ठीक है, आपको दिख जाए, आपको दिख जाए तो सीधा टिक करके चले आना। ठीक है, आगे देख लेते हैं। आगे आपका हैबिट फॉर्मेशन, बच्चे में हैबिट की फॉर्मेशन करनी होती है, कोई भी चीज सिखाने से पहले बच्चे को उसका हैबिट फॉर्मेशन करना होता है। तो ये अपने आप में बड़ा पॉजिटिव वर्ड है, ठीक है। आपको ऑप्शन में दिख जाए तो टिक करके चले आना, अगर ऑप्शन में पॉजिटिव पूछा है तो, क्वेश्चन में आपको पॉजिटिव पूछा है तो, अगर क्वेश्चन में नॉट दिया है तो ये सारे आपको तुरंत देखकर क्रॉस लगा देने हैं, ये सारे आंसर नहीं होंगे फिर, है ना। ये चीज आप याद रखना। हैबिट फॉर्मेशन अपने आप में बड़ा पॉजिटिव है। Child's language is a resource, मैंने आपको बाल विकास में समझाया था कि बहुभाषिकता होती है कक्षा में, डाइवर्सिटी पाई जाती है, उसको टीचर को एक संसाधन के रूप में लेना होता है, है ना। तो यहां पर इंग्लिश में होता है चाइल्ड्स की जो लैंग्वेज है, बच्चे की जो लैंग्वेज है वो क्या है, एक रिसोर्स है, संसाधन है टीचर के लिए। तो ये आपको दिख जाए हंड्रेड परसेंट यही आंसर होता है। और जो आपका बहुभाषिकता है, मल्टीलिंगुअलिज्म है, वहां से ये प्रश्न पूछा जाता है English Pedagogy में, ठीक है। और मैं आपको फिर बता देता हूं, जिस स्टूडेंट को English Pedagogy पढ़नी है, जिसकी इंग्लिश कमजोर है, उसको English Pedagogy कैसे पढ़नी है वो आप प्लेलिस्ट में चले जाइए, English Pedagogy का कोर्स है, मैंने आपको उस तरह से पढ़ाई है कि जिस बच्चे की इंग्लिश कमजोर है उसके लिए मैंने वहां पर English Pedagogy के कुछ वीडियोस बनाए हैं, ठीक है, उनको देखिए, बहुत सारे नंबर आपके उसी में से आ जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Real life interaction, real life interaction आपको दिख जाए, इसका मतलब ये होता है कि रियल उसकी जो रियल लाइफ है उसके इंटरेक्ट करके बच्चे को पढ़ाना है, उसको रिलेट करके बच्चे को पढ़ाना है। बोलते हैं ना कि बच्चे के दैनिक जीवन से संदर्भित होने चाहिए सारी चीजें, बच्चे बच्चे के दैनिक जीवन से जुड़ी हुई होनी चाहिए सारी चीजें। तो ये वही है, रियल लाइफ इंटरेक्शन आपको दिख जाए या फिर रियल लाइफ रिलेट आपको दिख जाए, टिक करके चले आना अगर प्रश्न में, क्वेश्चन में पॉजिटिव पूछा है तो। आगे है आपका पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चंस। ये कौन से क्वेश्चन होते हैं? तो ये जो क्वेश्चंस के टाइप आप English Pedagogy में पढ़ते हो उसी में ये पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चंस होते हैं। पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चंस अपने आप में बड़े पॉजिटिव होते हैं और अगर क्वेश्चंस पॉजिटिव पूछ रहा है तो जरूर इसको टिक करके आना, 99% आपका आंसर सही होता है ये, है ना। चलिए आगे है एंगेज लर्नर्स। जो लर्नर्स होते हैं कौन होते हैं? बच्चे होते हैं, उनको एंगेज करना, उनको लर्निंग प्रोसेस में एंगेज करना पॉजिटिव होता है। आपको एंगेज लर्नर्स आपको दिख जाए किसी ऑप्शन में तो टिक करके चलिए आना, ज्यादातर आंसर यही होता है, ठीक है। और एक चीज मैं हमेशा बोलूंगा, उस चीज का याद रखना कि क्वेश्चन देख लेना पहले क्या पूछ रहा है, पॉजिटिव पूछ रहा है कि नेगेटिव पूछ रहा है। अगर नेगेटिव पूछ रहा होगा तो क्वेश्चन में नॉट होगा, नॉट नहीं होगा तो ज्यादातर वो पॉजिटिव ही पूछता है।
मोटिवेट द स्टूडेंट्स, बच्चों को मोटिवेट करना, आप हिंदी में इसको अभिप्रेरित पढ़ते हो ना, बच्चे को अभिप्रेरित करना, ऐसे इंग्लिश में मोटिवेट द स्टूडेंट्स। तो जिस ऑप्शन में आपको मोटिवेट द स्टूडेंट्स वाले वर्ड दिख जाएं, आप समझ जाना पॉजिटिव है। अगर पॉजिटिव पूछा है तो टिक करके चले आना। आगे है यूज ऑफ डिफरेंट अप्रोच। किसी एक अप्रोच से, किसी एक मेथड से बच्चे को नहीं पढ़ाया जाता है, बहुत सारी डिफरेंट अप्रोच यूज करी जाती हैं। तो जिस ऑप्शन में डिफरेंट अप्रोचेस का यूज हो वो पॉजिटिव होता है, और जो ऑप्शन किसी एक अप्रोच या फिर, या फिर किसी एक मेथड पर बल दे रहा हो वो नेगेटिव होता है, है ना। तो ये चीज आप याद रखना, ये है आपका पॉजिटिव वर्ड्स। ठीक है, मैं पॉजिटिव वर्ड्स बता रहा हूं। मिस्टेक्स डिस्कस विद क्लास, जो बच्चा मिस्टेक कर रहा है सबसे पहले तो वो पॉजिटिव होता है, और उस मिस्टेक्स को क्लास में डिस्कस करना भी अपने आप में क्या है, एक बड़ा पॉजिटिव होता है, है ना। तो ये चीजें आप याद रखेंगे, पॉजिटिव है ये सारी चीजें। बच्चा गलती कर रहा है पॉजिटिव है, और उसको सारे बच्चों के साथ डिस्कस करना भी क्या है, पॉजिटिव है। तो मिस्टेक्स करने वाला बच्चा अगर आपको दिख जाए, बच्चा मिस्टेक करता हुआ किसी ऑप्शन में दिख जाए, तो समझ जाना क्या है, पॉजिटिव है। चलिए, ये आपके पॉजिटिव वर्ड्स हो गए। अब एक एक करके नेगेटिव वर्ड्स की ओर चलते हैं। ठीक है, अभी मैं आपको English Pedagogy में चैप्टर वाइज भी पढ़ा सकता हूं नेगेटिव पॉजिटिव वर्ड्स। ठीक है, अभी उस पर थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी, देखने पड़ेंगे कि किस तरह के आपके एग्जाम में प्रीवियस पेपर में क्वेश्चंस आते हैं और उन्हीं के आधार पर आपके पॉजिटिव नेगेटिव वर्ड्स निकाले जाएंगे। ठीक है, अभी एक लॉन्ग टर्म वीडियो भी मैं लेकर आऊंगा, एक प्रैक्टिस वीडियो भी मैं लेकर आऊंगा। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट में जाकर English Pedagogy का कोर्स देख ही सकते हैं, है ना। आप उस कोर्स में जितने भी वीडियोस उनको देख लीजिए, आपके 10-12 नंबर तो ऐसे ही पक्के हो जाएंगे, है ना। चलिए, नेगेटिव वर्ड में सबसे पहला नेगेटिव वर्ड है प्रोवाइड इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, बच्चों को जानकारी देना नेगेटिव है। क्या है? नेगेटिव है। अगर क्वेश्चन में नॉट लिखा हुआ है तो ज्यादातर यही आंसर होगा, provide information is a negative word. Provide solution, बच्चे को सॉल्यूशन प्रोवाइड करना भी नेगेटिव है। प्रोवाइड एक्सप्लेनेशन, बच्चे को एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड करना भी क्या है, नेगेटिव है। ये चीजें आपको याद रखनी है। तीन वर्ड हो गए ये, provide information, provide solution, provide explanation, ये तीनों वर्ड नेगेटिव है। प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज, ये पॉजिटिव है, जो हमने पहला ही पढ़ा था पॉजिटिव वर्ड्स में, है ना। हर चीज को प्रोवाइड किया जा सकता है, लेकिन पॉजिटिव चीज को प्रोवाइड करोगे तो पॉजिटिव में आएगा, नेगेटिव चीज को प्रोवाइड करोगे तो नेगेटिव में आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रोट मेमोराइजेशन, ये वही है रटंत विद्या, रट्टा मारना, इसको इंग्लिश में रोट मेमोराइजेशन कहते हैं।
ठीक है, तो जैसे हिंदी में बाल विकास में ये नेगेटिव था रट्टा मारना, इंग्लिश में भी तो नेगेटिव ही होगा। रोट मेमोराइजेशन अपने आप में नेगेटिव है। अगर ऑप्शन में, अगर क्वेश्चन में नोट दिया है तो इसको टिक करके आना, रोट मेमोराइजेशन, ठीक है, नेगेटिव है। अगर नेगेटिव पूछा है तो नेगेटिव ढूंढना, पॉजिटिव पूछा है तो पॉजिटिव ढूंढना। आगे है स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन। कक्षा में जो डिसिप्लिन है वो स्ट्रिक्ट करना अपने आप में नेगेटिव चीज है। ये इंग्लिश में भी पूछा जाता है काफी बार English Pedagogy में, तो स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन भी क्या है, अपने आप में नेगेटिव है। आगे है लेक्चर मेथड। मैंने आपको बताया था बहुत सारे method, different approaches and different methods का यूज किया जा रहा है तो तो पॉजिटिव है, लेकिन जब किसी एक मेथड या फिर अप्रोच पर बल देगा, लेक्चर मेथड दिया है ऑप्शन में और कुछ नहीं है, तो समझ जाना किसी एक मेथड या फिर एक अप्रोच से बच्चा नहीं पड़ता है, बहुत सारी शिक्षण विधियों का प्रयोग करना पड़ता है, है ना। उसको इंग्लिश में जैसे यहां पर लेक्चर मेथड है, बाइलिंगुअल मेथड है, वो सारे नेगेटिव होते हैं। जैसे बाल विकास में मैंने आपको बताया था केवल, ही, भी, वो सारे नेगेटिव हैं। ऐसे ही इंग्लिश में इन सब के लिए एक वर्ड है ओनली। ओनली क्या है, नेगेटिव है। कहीं पर भी आपको दिख जाए आंख बंद करके, कितना भी बड़ा ऑप्शन हो, चार लाइन का ऑप्शन हो और बीच में कहीं आपको ओनली दिख जाए, तुरंत क्रॉस लगा देना, कभी भी आंसर नहीं होगा, कभी भी, है ना। आस्क टू सिट क्वाइटली, बच्चों को चुपचाप बैठने के लिए कहना अपने आप में नेगेटिव है, आपको पता है, तो आस्क टू सिट क्वाइटली भी क्या है, नेगेटिव है। आगे देख लेते हैं pen paper work only. Pen paper work की अगर बात आ जाए और इसमें देख लीजिए बाद में लास्ट में ओनली जुड़ा है, तो एक तो हमारा तो ऐसे ही नेगेटिव हो गया ये, क्योंकि ओनली जुड़ा है इसमें, ओनली नेगेटिव होता है, और पेपर पेन वर्क जो होता है वो भी नेगेटिव होता है, याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ट्रेडिशनल क्लासरूम। क्लासरूम कभी भी ट्रेडिशनल नहीं होती है, है ना, है ना। तो एक क्लासरूम जो होती है वो बहुभाषिकता वाली, विविधता वाली क्लासरूम होती है। तो किसी एक, जैसे CTET में होता भी है, जैसे आ, कोई एक प्रश्न है और ऑप्शन में देगा, दे देगा शारीरिक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, यानी कि कोई एक टॉपिक के अलग अलग पक्षों पर ऑप्शन अगर बल देते हैं तो 90% वो आंसर नहीं होते हैं, ठीक है। और जो ऑप्शन सभी पक्षों पर बल देता है, पूरे विकास पर जो बल देगा, वो ज्यादातर आंसर होता है, है ना। तो इस चीज को भी आप समझिएगा। आगे है टीचर सेंटर्ड अप्रोच, यानी कि चाइल्ड सेंटर्ड जो लर्निंग है वो पॉजिटिव होती है, तो टीचर सेंटर्ड अप्रोच क्या है, नेगेटिव होती है, है ना। कोई भी चीज क्या है, टीचर सेंटर्ड नहीं होगी, कोई भी अप्रोच हो चाहे मेथड हो, चाइल्ड सेंटर्ड ही होगा। आगे बढ़ते हैं ऑफर गाइडेंस। गाइडेंस को ऑफर करना भी अपने आप में क्या है, नेगेटिव चीज है। तो दोस्तों ये हैं आपके नेगेटिव Tag words, English Pedagogy के ये नेगेटिव Tag words हैं और पॉजिटिव Tag words. इनकी सहायता से आप प्रश्नों को एलिमिनेट भी कर पाओगे, ऑप्शंस को एलिमिनेट कर पाओगे, और ये एक्यूरेसी भी लाते हैं आपकी, ठीक है, आपकी एक्यूरेसी भी लाते हैं। तो दोस्तों ये थी आपके लिए English Pedagogy के Tag words की क्लास। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को आपको लाइक करके जरूर जाना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना और पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।